आज हम लोग पढ़ेंगे Installment Payment System, ठीक है। ये हम लोग का सेमेस्टर वन का फाइनेंशियल अकाउंट्स का एक चैप्टर है जिसका नाम हो गया Installment, Installment Payment System। ये हायर परचेज सिस्टम की ही तरह है, पर थोड़ा सा थियोरेटिकली डिफरेंस है। न्यूमेरिकली डिफरेंस तो है ही, लेकिन ज़्यादातर इसका थियोरेटिकल डिफरेंस ही देखने को मिलेगा। Installment Payment System, सपोज मान लो you are a purchaser, you want to purchase an assets like truck. एक ट्रक आप खरीदना चाहते हो। The cash price of the truck is rupees three lakhs. मान लो जो ट्रक आप खरीदना चाहते हो उस ट्रक की कीमत है तीन लाख रुपया, यानी अगर आप उसी वक्त पेमेंट कैश में कर देती हो तो तीन लाख रुपया दे दो, ट्रक लेकर चले जाओ विद पेपर्स के साथ, यानी ऑनरशिप भी आपको उसी वक्त मिल जाता है अगर आप कैश में परचेज करते हो तो। बट आप नहीं चाहते हो कि पूरा का पूरा तीन लाख रुपया उसी वक्त इनिशियली आप पेमेंट कर दो। आप चाहती हो कि साथ ही साथ हम ना पेमेंट करके हम कुछ डाउन पेमेंट के रूप में दे दे और जो रेस्ट अमाउंट आपका बच जाएगा उसे आप किस्तों के माध्यम से यानी इंस्टॉलमेंटली पे करो। वेंडर यानी जो इस एसेट्स का सेलर है वो आपको ये अपॉर्चुनिटी दे रही है कि अगर आप चाहो तो पूरा पैसा वन टाइम ना देकर कुछ पैसा आप डाउन पेमेंट के रूप में दे दो और रेस्ट अमाउंट को आप इंस्टॉलमेंटली हमें पे करो। ऐसा अपॉर्चुनिटी जब आपको दी जाती है तो आप इस अपॉर्चुनिटी को फेवर करते हो और इस इसे एक्सेप्ट भी कर लेती हो। और चलो मानकर चलते हैं कि तीन लाख रुपया में आप इनिशियल पेमेंट एक लाख रुपया का कर देते हो कि हम एक लाख रुपया देने को तैयार हैं, तो रेस्ट अमाउंट आपका बच जाती है दो लाख रुपया। आप चाहते हो कि अब इस दो लाख को आप चार किस्तों में पेमेंट करोगे। अब वेंडर जो है वो आपके नाम पर Installment तैयार करती है। सपोज मान लेते हैं कि फिफ्टी थाउजेंड का Installment चार Installment तैयार किया जो आपको हर साल के एंड में पे करना है। तो अगर आप फिफ्टी थाउजेंड करके पे करते हो फोर Installment, तो definitely that will be two lakhs. यानी आप कह सकते हो कि सर हमारा जो ड्यू अमाउंट है दो लाख रुपया है, हमारे नाम पर पचास हज़ार के हिसाब से अगर हम चार Installment दे रहे हैं तो दो ही लाख रुपया बनते हैं। लेकिन सोचो वेंडर आपको दो लाख रुपया का Installment फिफ्टी थाउजेंड का चार किस्तों में बनाया, डेफिनेटली उसका तो कुछ बेनिफिट होनी चाहिए। ये जो आपके पास दो चार साल का टाइमिंग दे रही है तो वो एक इंटरेस्ट आपसे चार्ज करेगी, तो वो इंटरेस्ट डेफिनेटली इस फिफ्टी थाउजेंड में ऐड नहीं है। अगर इस फिफ्टी थाउजेंड में ऐड होता तो चारों Installment का टोटल जो है वो दो लाख नहीं बल्कि दो लाख से ज़्यादा होता। तो आपको यहाँ समझ लेना होगा कि अगर चारों Installment का टोटल हमारा ड्यू अमाउंट के इक्विवेलेंट आ रही है, इसका मतलब Installment में इंटरेस्ट शामिल नहीं है।
लेकिन अगर मान लो ये 52 या 53,000 का एक एक Installment होता तो चार Installment में हो जाता दो लाख बारह हजार रुपया। यानी आप कह सकते हो कि सर इस 53,000 का जो Installment है इसमें इंटरेस्ट ऑलरेडी इंक्लूडेड। तो आपको यहाँ पर देख लेना होगा कि जो Installment हमारे नाम पर बनाई जा रही है क्या उसमें इंटरेस्ट इंक्लूड है या इंटरेस्ट इंक्लूड नहीं है। अगर इंटरेस्ट इंक्लूड है तो इंक्लूडिंग इंटरेस्ट कहेंगे, अगर इंटरेस्ट इंक्लूड नहीं है तो आप उसको एडिशनल इंटरेस्ट कहोगे। थियोरेटिकली एक और चीज यहाँ पर समझना होगा आपको, जब ये assets by installment payment system के थ्रू बेचा जाता है, सेल किया जाता है, तो आपको इसका ऑनरशिप डॉक्यूमेंट भी आपको उसी वक्त हैंड ओवर कर दी जाती है। यस, हायर परचेज सिस्टम में जो नहीं होता था। हायर परचेज सिस्टम में लास्ट Installment पे करो, then आपको अपना डॉक्यूमेंट्स यानी पेपर्स आपको दी जाती थी। बट Installment पेमेंट सिस्टम में आपको at the time of delivery of the assets means at the time of purchase आपको सारा पेपर्स आपको दे दी जाएगी, यानी आप उसी दिन से उस एसेट्स का ऑनर भी बन जा रहे हो। तो यहाँ पर सिक्योरिटी के तौर पर वेंडर के पास क्या रहेगा? वेंडर को आपसे वो संपत्ति दोबारा छीनने का राइट्स नहीं रहेगा Installment पेमेंट सिस्टम में, अगर आपका पेमेंट में कोई डिफॉल्ट होती है। हायर परचेज सिस्टम में अगर आप Installment नहीं दे पाते हो तो वेंडर को फुल फुल पावर रहता है कि आपसे वो एसेट्स वापस ले ले। But under the installment payment system में वेंडर को अपना एसेट्स वापस लेने का राइट्स नहीं रहेगा, क्योंकि आपको ऑनरशिप पेपर दे दी जा रही है। तो क्या वेंडर को कोई सिक्योरिटी नहीं मिलेगा अपना ड्यू अमाउंट्स के पीछे? ऑब्वियसली लीगल राइट्स होगा, आपका जो ड्यूज है जो आपने नहीं पे किया उसे वसूल करने का, और वो बाय लॉ आपसे पैसा वसूल कर लेगा। तो ये है Installment पेमेंट सिस्टम का पेपर में जो कॉन्सेप्ट है वो, जो हायर परचेज सिस्टम में थोड़ा डिफरेंस देखने को मिलता है। यहाँ पर Installment पेमेंट सिस्टम का जर्नल एंट्री वही सारा होगा जो हायर परचेज सिस्टम में करते हैं, थोड़ा सा यहाँ पर चेंजेस है। नोटिस करो, हम अगर चार किस्तों में Installment का पेमेंट कर रहे हैं तो यहाँ पर इंटरेस्ट इंक्लूड है, या फिर इंटरेस्ट को जोड़ के हम Installment पेमेंट करेंगे। तो हमारा अगर टोटल इंटरेस्ट अगर तीन हजार करके हम ज़्यादा पे करते हैं हर एक Installment में, तो ओवरऑल मेरा इंटरेस्ट बारह हजार रुपया हो रही है ऑन the two lakh के ऊपर। तो ये जो बारह हजार का इंटरेस्ट है इसको आपको पहले ही पता लगा लेना पड़ेगा कि how much interest have to be pay under the installment payment system in four equal installment. इस चार इक्वल Installment में हमको कितना टोटल इंटरेस्ट देना पड़ रहा है। हम लोग हायर परचेज सिस्टम में इंटरेस्ट चार्ज करते थे, ड्यूज भी होती थी और हर साल हम लोग उसका इंटरेस्ट का ड्यू एंट्री पास करते थे। यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, चूंकि at the time of delivery के समय हमने ये पता लगा लिया कि हमको ओवरऑल इंटरेस्ट बारह हजार रुपये आपसे वसूल करनी है, यानी परचेजर से, तो हम इस बारह हजार के नाम से एक इंटरेस्ट सस्पेंस अकाउंट क्रिएट करेंगे। यस, जो इंटरेस्ट आपके ऊपर चार्ज होगी चार किस्तों में ओवरऑल बारह हजार का, इसे हम लोग पहले ही वर्किंग्स के थ्रू निकाल लेंगे कि हमको टोटल इंटरेस्ट कितना पे करना पड़ रहा है, और उस इंटरेस्ट के लिए हमने एक अकाउंट क्रिएट करना है जिसका नाम है इंटरेस्ट सस्पेंस अकाउंट। और जो हर साल हम लोग इंटरेस्ट का ड्यू इंटरेस्ट चार्जेस करते हैं और उस इंटरेस्ट को हम इसी इंटरेस्ट सस्पेंस अकाउंट से हर साल जितना करके इंटरेस्ट ड्यू होगा रिटर्न ऑफ कर लिया करेंगे।
यानी हम आते हैं जर्नल एंट्रीज पर in the books of hire, hire vendor नहीं कहेंगे यहाँ पर, सॉरी, वो hire purchase, hire purchase system में कहते थे हायर वेंडर, यहाँ पर सिर्फ वेंडर कहेंगे और उसको बायर कहेंगे, हायर वर्ड को जोड़ेंगे नहीं। So in the books of vendor अगर जब संपत्तियों को बेचती है, कोई भी एसेट्स को जब सेल करती है Installment payment system में, तो एंट्री हो जाएगा buyers account debit to sales account to interest suspense account. Sales account में लिखोगी cash price of the assets, interest suspense में वो बारह हजार, तो टोटली जो भी वैल्यू होगा तीन लाख बारह हजार। हमने कैश प्राइस थ्री थ्री लाख लिया था, तो यहाँ पर बायर्स के अकाउंट में हो जाएगा three lakh twelve thousand, sales में तीन लाख, इंटरेस्ट सस्पेंस अकाउंट में बारह हजार, राइट। इसके बाद आपको क्या मिला, डाउन पेमेंट मिला एक लाख रुपया का, उसी दिन आपको डाउन पेमेंट मिला। You are receiving cash और चेक what ever it. अगर आप कैश रिसीव करिए तो cash account debit to buyers account one lakh one lakh same day और at the date of purchase, ठीक है। उसके बाद at the end of the year, वर्ष के एंड में, यहाँ पर जब वर्ष के एंड में आप इंटरेस्ट ड्यूज एंट्री करते हो तो याद करो हायर परचेज सिस्टम में आप क्या लिखती थी, वहाँ लिखती थी buyers account debit to interest account. लेकिन यहाँ पर चूँकि आपने शुरू में ही एक इंटरेस्ट सस्पेंस अकाउंट क्रिएट कर लिया है जिसे आपने वहाँ पर क्रेडिट में लिखा था, अब यहाँ पर जब एंट्री पास करोगी interest suspense account debit to interest account, amount हो जाएगा थ्री थाउजेंड। अगर आपका एनालिटिकल टेबल में चेक करती हो कि आपका हर साल का इंटरेस्ट तीन हजार डेफिनेटली नहीं होगा, जो भी अमाउंट आएगा आपका, मान लो किसी साल आया, उम, छः हज़ार, किसी साल आया पाँच हज़ार, किसी साल चार हज़ार, किसी साल दो हज़ार, इस तरह से जो भी इंटरेस्ट आएगा उसको इंटरेस्ट सस्पेंस से रिटर्न ऑफ कर लेना। Interest suspense account debit to interest account first year के एंड में। Then आपको फिर फर्स्ट Installment मिलेगा, cash account debit to buyers account fifty three thousand का Installment मिला। फिर आप इस इंटरेस्ट को क्या करोगे, पीएल अकाउंट में ट्रांसफर करोगे, एंट्री हो जाएगा, हम्म, इसके लिए इनकम था तो यहाँ हो जाएगा interest account debit to profit and loss account. ये हो जाएगा वेंडर्स के बुक में फर्स्ट ईयर का एंट्री। ये एंट्री रिपीटेटिव होते रहेगा up to next three years तक। लेकिन पहला जो दो एंट्री आपने पास किया सेल करने का एंड डाउन पेमेंट का, ये एंट्री अब दोबारा नहीं होगा। अब बाकी के साल में इंटरेस्ट रिटर्न ऑफ का एंट्री होगा, सेकेंड Installment मिलेगा, इंटरेस्ट को पीएल में ट्रांसफर करना होगा। ऐसे अगला तीन सालों तक होगा और यही एंट्री रिपीट होगा, खाली अमाउंट थोड़ा सा चेंज होगा। इंटरेस्ट का तो होगा ही, अगर Installment का अमाउंट इक्वल नहीं है, अनइक्वल Installment है तो अलग अलग होगा। अगर इक्वल Installment है, जैसे कि हमने लिया फिफ्टी थ्री थाउजेंड, तो हर साल का Installment का अमाउंट फिफ्टी थ्री थाउजेंड होगा, but the interest amount will be very, ठीक है। तो ये तो general entry in the books of higher, sorry vendors के बुक में। अब बात करते हैं हम लोग बायर्स के बुक में। बायर्स के बुक में क्या जर्नल एंट्री होगी, बायर्स खरीद रहा है, क्या खरीद रहा है, एसेट्स खरीद रहा है, तो बायर्स के बुक में एंट्री क्या हो जाएगा, एसेट्स आ रहा है तो एसेट्स अकाउंट डेबिट, ठीक है, interest suspense account debit to वेंडर्स अकाउंट बायर लिखेगा तो एसेट्स में लिख देगा, या ट्रक है तो ट्रक अकाउंट डेबिट में तीन लाख रुपया लिख देगा। इंटरेस्ट सस्पेंस में कितना लिख देगा, बारह हजार रुपया लिख देगा। टू क्या लिखेगा, टू लिखेगा वेंडर्स अकाउंट तीन लाख बारह हजार। फिर ये क्या कर रहा है, डाउन पेमेंट पे कर रहा है। डाउन पेमेंट का अमाउंट एक लाख रुपया था, तो एंट्री क्या हो जाएगा, हायर वेंडर अकाउंट, सॉरी फिर हायर बार बार कर रहे, vendors account debit to cash account, या अगर चेक में देती हो तो टू बैंक अकाउंट एक लाख रुपया का आपने डाउन पेमेंट दे दिया। ये दो entry at the time of purchasing उसी समय होगा, फर्स्ट डे जिस दिन आप खरीद रही हो। उसके बाद वर्ष के एंड में जब आप जाती हो तो वर्ष के एंड में पहला एंट्री क्या हो जाएगा, पहले आप इंस्टॉल इंटरेस्ट को ड्यू करेगी तो आपके लिए इंटरेस्ट खर्चा है, इसीलिए आप इंटरेस्ट को डेबिट में लिखोगी। Interest account debit to interest suspense account, पहला साल का इंटरेस्ट अगर छह लाख है, ए, सॉरी छह हजार है तो छह हजार लिखोगे। फिर आप installment पे करेगी, फर्स्ट installment वही vendors account debit to cash account to जो भी installment है फिफ्टी थ्री थाउजेंड तो fifty three thousand being the first installment paid. Then यहाँ पर आप चूंकि एक बायर्स हो, आप एसेट्स को घर में लेकर आ रही हो, एसेट्स आपका अपना है, एसेट्स को यूज कर रही हो, तो you have to charge the depreciation on that assets. तो एक डेप्रिसिएशन का एंट्री भी आपको पास करना होगा, depreciation account debit to truck और एसेट, जो भी आप लिखिए, depreciation account debit to trucks account, जो भी डेप्रिसिएशन होता है, चाहे फिक्स्ड मेथड में हो चाहे रिड्यूसिंग मेथड में हो, आप डेप्रिसिएशन आएगा उसको यहाँ पर लिख लो। Then ये depreciation and interest both are expenses for you, so these type of expenses are to be transferred to the profit and loss account, and the entry will be profit and loss account debit to interest account to depreciation account. जो भी आपने इंटरेस्ट अभी रिटर्न ऑफ किया था और जो भी डेप्रिसिएशन आपने चार्ज किया इसे लिखो और ओवरऑल दोनों को जोड़कर पीएल अकाउंट में डाल दो। तो ये एंट्री हुआ बायर्स के बुक में फर्स्ट ईयर में। अब जब आप सेकंड ईयर में जाओगी तो ऑब्वियसली पहला का जो दो एंट्रियां हैं इन दोनों को छोड़कर रेस्ट जो भी चार एंट्रियां बच गई, जैसे इंटरेस्ट ड्यू का एंट्री होगा, फिर installment पे करोगी उसका एंट्री होगा, फिर डेप्रिसिएशन चार्ज करेगी इसका एंट्री होगा, और फिर इंटरेस्ट और डेप्रिसिएशन को जो पीएल अकाउंट में ट्रांसफर करोगी उसका एंट्रियां कंटिन्यू अप टू तीन साल तक होता रहेगा। तो ये है हमारा installment payment system का theoretical concepts. Installment payment system और हायर परचेज सिस्टम का जो थ्योरी है डिफरेंस का काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है और जर्नल एंट्री आपको याद रखना पड़ेगा। कभी-कभी ऐसा पूछ देता है what are the difference between hire purchase system and installment payment system, या फिर पूछ देता है write the journal entries in the books of vendor and buyer under the installment payment system और हायर परचेज सिस्टम। तो आपको यहाँ पर करना होगा। But before, uh, before start the journal entries or ledger account, first of all you have to pay the analytical table. जैसे कि हम लोग हायर परचेज सिस्टम में भी बनाते थे एनालिटिकल टेबल, ठीक उसी प्रकार यहाँ पर भी हम लोग को बना।